Hello friends, welcome back to my channel. Friends, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब बढ़िया से ही होंगे। घर का काम हो या किचन का काम हो, हमें किसी न किसी काम में परेशानी का सामना तो करना ही पड़ता है, लेकिन हम अपने कामों को कुछ tips और हैक्स के थ्रू करें तो यही काम चुटकियों में और आसानी से हो जाते हैं। मैं आपके लिए useful tips और हैक्स लेके आई हूँ। तो चलिए फ्रेंड्स, देर न लगाते हुए शुरू करते हैं आज की वीडियो। देखिए, मैंने यहाँ पे बटुआ ले लिया है। ये एक leather का बटुआ है। देखिए इसके अंदर कितना ज़्यादा जंग आ चुका है, ये एकदम से खराब हो गया है। इसको यूज़ किए हुए काफ़ी टाइम हो गया था तो इसमें फंगस लग गई है और इसका कलर भी एकदम से फेड हो गया है। तो इसे चमकाने के लिए हमने क्या करना है कि वैसलीन ले लेनी है। वैसलीन हाथों पर लगा लेनी है और फिर देखिए इस तरीके से बटुओं को मलना शुरू करना है। आप देखोगे कि थोड़ी ही देर में आपका बटुआ एकदम से नए जैसा लगने लगेगा। इसकी फंगस भी खत्म हो जाएगी और बटुए का कलर एकदम से चमक जाएगा। इस बटुए को रखकर भूल गए थे और जैसे ही मेरे हाथ में आया तो देखा इसके अंदर फंगस भी लग गई है और इसका कलर एकदम से खराब पड़ गया है। तो मैंने सोचा कि क्यों ना इसको ठीक किया जाए। देखिए बाहर से तो इसका कलर एकदम से साफ हो गया है और ये एकदम देखने में भी अच्छा लग रहा है, लेकिन इसके अंदर जो फंगस लगी हुई है, हमने क्या करना है कि इसके अंदर भी थोड़ी सी वैसलीन लगा लेनी है ताकि ये फंगस जो है वो चली जाए। देखिए बटुए के अंदर कितनी फंगस लग गई थी, लेकिन ये वैसलीन से चली जाएगी और हमारा बटुआ एकदम से साफ हो जाएगा। ये नया बटुआ था लेकिन इसको यूज नहीं कर पाए और रखे रखे इसकी ऐसी हालत हो गई, तो सोचा कि इसको फेंकना किस लिए, क्यों ना इसको नया किया जाए। तो मैंने वैसलीन लगा के इसको बिल्कुल एकदम से नया कर दिया। अब मैं इसकी चेन में भी वैसलीन लगा लूंगी ताकि ये जम गई होगी तो अच्छे से खुल जाएगी और बंद भी हो जाएगी। तो देखिए फ्रेंड्स, मैंने पुराने से बटुओं को एकदम से नया बना दिया है और इसकी फंगस भी मिट गई है और ये एकदम से नया लग रहा है जैसे इसको अभी ही लेके आए हो। फ्रेंड्स, अगर आपके पास इस तरह का बटुआ पड़ा है तो आप उसे इस तरीके से ठीक कर सकते हो। आपका कोई भी leather का पर्स हो, बटुआ हो, बेल्ट हो, आप इस तरीके से बड़े ही अच्छे तरीके से उन्हें चमका सकते हो। हम लेडीज़ जो पर्स यूज़ करते हैं, कई बार क्या होता है कि उनका कलर एकदम से हल्का पड़ जाता है, तो उसे चमकाने के लिए आप इस तरीके से वैसलीन का यूज़ कर सकते हो। Leather के बैग हो गए, बेल्ट हो गई, आप इस तरीके से वैसलीन से उन्हें बड़े ही अच्छे तरीके से साफ कर सकते हो और उनका कलर जो है एकदम से चमक जाएगा। तो आपने देखा जब मैंने आपको ये बटुआ दिखाया था तो देखने में भी कितना खराब लग रहा था, लेकिन देखिए अब इसका कलर कितने अच्छे से चमक गया है और एकदम से नया ही बटुआ लग रहा है, जैसे इसको अभी ही खरीद कर लेके आए हो। Leather की बटुआ, बैग, पर्स, बेल्ट को आप बड़े ही आसान तरीके से साफ कर सकते हो सिर्फ एक वैसलीन की सहायता से। देखिए मैंने सिर्फ वैसलीन से बटुओं को कितने अच्छे तरीके से साफ कर लिया और एकदम से चमक गया है, लग रहा है जैसे इसको अभी ही खरीद के लेके आए हो। चलिए देख लेते हैं कि अगली ट्रिक क्या है। देखिए मैंने यहाँ पे मिठाई का खाली डब्बा ले लिया है। हम सब क्या करते हैं कि मिठाई का खाली डब्बा होता है तो उसे बेकार समझकर फेंक देते हैं, लेकिन मैंने इसका यूज़ कैसे किया, चलिए मैं आपको बताती हूँ। देखिए, मैंने यहाँ पे हरा धनिया और हरी मिर्ची ले ली है। कार्डबोर्ड का डब्बा है तो इसमें हरा धनिया और हरी मिर्ची लंबे समय तक फ्रेश बने रहेंगे। देखिए, मैंने धनिया को अंदर डाल लिया है। अब हमने क्या करना है कि मिर्ची को डालना है, लेकिन मिर्ची को हमने सीधा ऐसे नहीं डालना है। इसके लिए हमने क्या करना है कि एक टिश्यू पेपर ले लेना है और फिर इस तरीके से हमने धनिया की जड़ों को ढक लेना है। देखिए इस तरीके से, और फिर तब हमने हरी मिर्ची को रख देना है। मैंने मिर्ची के डंठल नहीं निकाले हैं, अगर आप चाहें तो मिर्ची के डंठलों को निकाल कर भी रख सकते हो। इस तरीके से कार्डबोर्ड के डब्बे में रखने से ये जल्दी खराब नहीं होंगे। मेरे पास अभी मिठाई का छोटा ही डब्बा था तो मैंने इसमें दो ही चीज़ें डाली है। अगर आपके पास मिठाई का बड़ा डब्बा हो तो आपने क्या करना है कि इसमें जैसे भिंडी हो गई, बीन्स हो गई, मटर हो गए, ऐसी और सब्जियां भी डालकर रख सकते हो। अब हमारा हरा धनिया और हरी मिर्ची लंबे समय तक फ्रेश बने रहेंगे। फ्रेंड्स, आप इस ट्रिक को जरूर ट्राई करके देखना, ये बहुत ही बढ़िया ट्रिक है। चलिए देख लेते हैं कि अगली ट्रिक क्या है। देखिए, मैंने यहाँ पे करेले ले लिए हैं। फ्रेंड्स, करेले तो हम सब काटते हैं, लेकिन आपने जो तरीका आज देखना है वो आपने पहले कभी भी नहीं देखा होगा। मैंने करेले को धोकर लिया है और इसे कपड़े से पोंछ भी लिया है। इसी तरीके से आपने भी पहले करेले को धो लेना है और फिर इसे काटना है। आपने क्या करना है कि जितने करेले को काटना है एक साथ में ही काट लेना है। अगर आप करेले का छिलका निकालते हो तो आपने निकाल लेना है, लेकिन मैं करेले को छिलके के साथ ही बनाती हूँ। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करें और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। फ्रेंड्स, आप कहां कहां और किस जगह से मेरी वीडियो देखते हो प्लीज़ कमेंट करके मुझे बताया करें, ताकि मैं भी जान पाऊँ कि मेरी वीडियो कहां कहां और देश के किस किस कोने में देखी जाती है। तो देखिए, मैंने करेले को काट लिया। आप सोच रहे होंगे कि करेला तो सभी ऐसे ही काटते हैं, इसमें नई बात क्या है। तो चलिए मैं आपको बताती हूँ कि नई बात इसमें है क्या। देखिए, करेले तो सभी काट लेते हैं, लेकिन सबसे बड़ी बात होती है इसके बीज निकालना। इसके बीज देखिए हम जब निकालते हैं तो अंदर का हिस्सा इसका पूरा वेस्ट हो जाता है, जो अच्छी बात नहीं है। कई बार तो बीज निकालते निकालते करेले का पीस भी टूट जाता है। हमने सिर्फ इसके बीज को निकालना है, अंदर वाले हिस्से को नहीं, क्योंकि इसके अंदर वाले हिस्से में बहुत पौष्टिक तत्व पाए जाते हैं जो हमारे शरीर के लिए बहुत जरूरी है। इस ट्रिक से करेला बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा। तो आपने क्या करना है कि कोई टूथपिक ले लेनी है या सेफ्टी पिन, आपको दोनों में से जो अच्छा लगे आपने ले लेना है। देखिए, जिस तरीके से मैं करेले से बीज निकाल रही हूँ उसी तरीके से आपने भी सेफ्टी पिन की सहायता से बीजों को निकाल लेना है और ये बड़ी आसानी से बीज ही निकलेंगे, उसका बाकी हिस्सा नहीं निकलेगा। ये देखिए इस तरीके से। कई लोग क्या करते हैं कि करेले को काट लेते हैं और फिर उसे फ्राई करते हैं और फिर बाद में उसके बीज निकालते हैं, लेकिन ये बिल्कुल भी बीज निकालने का सही तरीका नहीं है। करेले की सब्जी जब भी बनाएं तो आपने क्या करना है कि पहले उसके बीज निकाल लेने हैं और फिर उसकी सब्जी बनानी है। अगर आप इस तरीके से टूथपिक या सेफ्टी पिन से करेले के बीज निकालोगे तो करेला बिल्कुल भी वेस्ट नहीं होगा और आपको करेला बिल्कुल भी नहीं फेंकना पड़ेगा। देखिए, पहले मैंने सेफ्टी पिन से करेले के बीज निकालकर आपको बताए और अब टूथपिक से निकालकर बता रही हूँ। देखिए कितने जल्दी से निकल रहे हैं और आपके सामने बीजों के ढेर लग पड़ा है। देखिए, यहाँ पे करेले के बीज ही निकले हैं, बाकी करेले का कोई भी हिस्सा बाहर नहीं निकला है। इस तरीके से फ्रेंड्स आप भी अपने करेले के बीजों को निकाला करें। अगर आप करेले को बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करना चाहते तो आप इस ट्रिक को जरूर ट्राई करके देखना। अगर बीज निकालती बार करेले का अंदर वाला हिस्सा वेस्ट हो जाएगा तो फिर उसमें बचा ही क्या। तो इस तरीके से आप सेफ्टी पिन से या टूथपिक से बीज को निकाला करें।
देखिए फ्रेंड्स, अक्सर हम क्या करते हैं कि जब इस तरह से हमारा हेयर क्लचर टूट जाता है तो हम उसे वेस्ट समझ के कचरे में फेंक देते हैं। लेकिन ये आइडिया देखने के बाद मेरी गारंटी है कि आप कभी भी टूटा हुआ हेयर क्लचर कचरे में नहीं फेंकोगे। तो चलिए फ्रेंड्स, देख लेते हैं कि एक टूटे हुए क्लचर से आज हम क्या बनाकर तैयार करेंगे। तो इसके लिए सबसे पहले आपने क्या करना है कि इसके दांतों को इस तरीके से तोड़ लेना है और ये जो इसका आगे वाला हिस्सा है इसको भी हमने इस तरीके से खींचकर निकाल लेना है। जिस तरह से एक हिस्से को हमने तैयार किया है उसी तरीके से हमने दूसरे हिस्से को भी तैयार कर लेना है, यानी कि हमने दोनों हिस्सों के दांत और आगे वाले हिस्से को निकाल लेना है। ये कुछ इस तरह से बनकर तैयार हो जाएंगे। अब आपने क्या करना है कि ग्लू गन ले लेनी है या फेविक्विक और इन दोनों को आपस में इस तरीके से चिपका लेना है। तो देखिए इस तरीके से मैंने इन्हें आपस में चिपका लिया है। अब क्या करना है कि मोटा सा पेपर लेना है और आगे और पीछे दोनों साइड में पेपर को चिपका देना है। फ्रेंड्स, अगर आप मेरे चैनल पे नए आए हो तो अपनी फैमिली और दोस्तों से शेयर करें और चैनल को subscribe करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो देखिए इस तरह से आपने इसको अच्छे से चिपका कर तैयार कर लेना है। आप समझ ही गए होंगे कि हम बटरफ्लाई बनाकर तैयार कर रहे हैं। अब आपने क्या करना है कि फेविकोल ले लेना है और देखिए इस तरीके से फेविकोल लगा लेना है। फेविकोल लगाने में बिल्कुल भी कंजूसी नहीं करनी है, बिल्कुल अच्छे से फेविकोल लगाना है। और इस तरह की अपनी मनपसंद ग्लिटर कलर ले लेनी है और फिर इसके ऊपर अच्छे से ग्लिटर डाल देनी है ताकि ये बहुत ही अच्छी देखने में लगे। ये देखिए इस तरीके से ग्लिटर को फेविकोल पर इसे फैलाते जाना है। जितने अच्छे तरीके से आपने फेविकोल लगाया होगा ग्लिटर उतने अच्छे तरीके से सेट हो जाएगी और ये देखने में फिर बहुत ही सुंदर लगेगी। ये देखिए कुछ इस तरह की ये बनकर तैयार है, लेकिन इसे और डेकोरेट करने के लिए मैंने क्या करना है कि इसके ऊपर अलग कलर की ग्लिटर और डाल देनी है ताकि ये देखने में और भी अच्छी लगे। आप यहाँ पे कोई भी ग्लिटर कलर यूज़ कर सकते हैं जो आपके पास हैं। अगर ग्लिटर कलर नहीं है तो आपने क्या करना है कि यहाँ पे पेंट का यूज़ भी कर सकते हो। आप एक पेपर का पीस लेना है और डबल फोल्ड कर लेना है और इस तरीके से एरियल काट कर तैयार कर लेने हैं और इन पे थोड़ा-थोड़ा ग्लिटर लगा लेनी है ताकि ये देखने में अच्छे लगें। और देखिए सीधी वाली साइड में इन दोनों एरियल को चिपका देना है इस जगह पे अच्छे से। तो देखिए फ्रेंड्स, इस तरह से हमारी बटरफ्लाई बनकर तैयार है जो कितनी अच्छी लग रही है। हमने सिर्फ इसे एक टूटे हुए क्लचर से बनाकर तैयार किया है। इस तरह से आप भी अपने हेयर क्लचर का इस्तेमाल कर सकते हो। अगर आपका हेयर क्लचर थोड़ा सा भी टूट जाए तो उसे बेकार समझ के कचरे में ना फेंकें, इस तरह से यूज़ करें। ये देखिए बटरफ्लाई को देखकर बिल्कुल भी नहीं लग रहा कि हमने इसे एक टूटे हुए क्लचर से बनाकर तैयार किया है। फ्रेंड्स, अगर आपको ये आइडिया थोड़ा सा भी पसंद आया हो तो चैनल को subscribe ज़रूर करें। मैं आपके लिए ऐसे ही वीडियो लेके आती रहा करूँगी। अब देखिए डबल साइडर टेप लगा के आप इसे कहीं भी चिपका सकते हो। वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो चैनल को subscribe ज़रूर करें। Thanks for watching.